हेलो दोस्तों, एग्जाम के लिए एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, जैसे कि ये जो Rabi, zayad और जो khareef की फसलें हैं उनका एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर पूछ लिया जाता है, चाहे किसी भी लेवल का एग्जाम हो। तो वही आज आपको याद कराने के लिए मैं कुछ tricks आप लोगों के सामने लेके आई हूँ। पर किसी भी ट्रिक को जानने से पहले आपको उस टॉपिक को भी समझना बहुत ज़रूरी होता है, उसके बाद आप ट्रिक पे जाएं। जैसे zayad फसलें हैं, तो आखिर zayad फसलें होती क्या हैं? zayad फसलें वो फसलें होती हैं जो मई जून में बोई जाती हैं और जुलाई अगस्त में उन्हें काट लिया जाता है। ये बीच समय में बोई जाती है, कुछ टाइम के लिए ये बोई जाती है, जल्दी से ये मतलब उग जाती है, बड़ी हो जाती है और उसके बाद इन्हें काट लिया जाता है। तो ये है खीरा, खरबूजा, ककड़ी, राई, तरबूज, उड़द और मूंग। और इसकी ट्रिक है खीरा खाकर ताऊ मर गए, यानी खीरा खाकर ताऊ मरे। अब जैसे आपके खीरा, खी से खीरा ही है आपका, खाकर से खा से है आपका खरबूजा है, क से ककड़ी है, र से आपकी राई है, ता से तरबूज है, ऊ से उड़द है और मरे में रे कुछ नहीं है, म से है आपकी मूंग। तो खीरा खाकर ताऊ मरे, जैसे ही आपको याद आ जाएगा खीरा खाकर ताऊ थे वो मर गए, तो हो जाएगी आपकी zayad की फसलें। इसके बाद अगली है आपकी khareef की फसलें। तो अब आपकी khareef की फसलें कौन सी होती हैं, पहले आप ये समझ लें कि जून जुलाई में, यानी कि जब ये कट जाती है, आपकी zayad की फसलें कट जाती हैं, उसके बाद khareef की फसलें बोई जाती हैं, जून जुलाई में बोई जाती है और उसके बाद ये नवंबर दिसंबर में काटी जाती है। कौन कौन सी होती है? अरहर, बाजरा, ज्वार, मक्का, तिलहन, गन्ना और धान। ठीक है, तो कैसे इसे याद करेंगे? अरे बाजा मत बजा गधा, ऐसे बोलते हैं ना हम लोग, कोई ज्यादा शोर कर रहा हो तो अरे बाजा मत बजा गधा। जैसे ये अगर आप सेंटेंस कहीं सुनते हैं तो आपको ध्यान आ जाएगा ये khareef की फसलों की ट्रिक है। तो अरे अ से आपकी अरहर, अरे जो है आपकी अरहर, बाजा यानी कि बा से बाजरा है और ज से आपकी ज्वार है, अब म से है आपकी मक्का, त से है आपका तिलहन, ग से गन्ना और धा से है आपका धान। अरे बाजा मत बजा गधा, तो जैसे आप याद करेंगे तो ये हो जाएंगे आपकी khareef की फसलें। फिर khareef की फसलों के बाद आपकी जैसे ही फसलें जो हैं आपकी काटी जाती हैं, सबसे पहले मान लीजिए आपकी zayad की बोई जा रही है मई जून में, जुलाई अगस्त में वो कट गई। फिर उसके बाद khareef की फसलें बोई गई जून जुलाई में, नवंबर दिसंबर में ये कट गई। फिर उसके बाद आपकी आ जाती है Rabi की फसलें जो अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं और मार्च अप्रैल में इन्हें काटा जाता है। तो ये कौन सी होती है? आलू, जौ, राई, मटर, सरसों, चना, गेहूं। अच्छा, इसके लिए ट्रिक क्या है आपकी? आज राम सच में गेहूं लाया। कितनी आसान है, सोचिए। आज राम सच में गेहूं लाया, तो आ से आलू, ज से आपका जौ, रा से राई, म से मटर, स से सरसों, च से चना। इसमें जो में है सच में ये कुछ नहीं है, ये साइलेंट है आपका, जैसे मैंने इसे काटा है। में गेहूं से आपका गेहूं ही है। तो कितनी हो गई आपकी? सात हो गई।
जो कि आपके लिए याद करनी बहुत ही आसान है। अब इसके साथ साथ फ्रेंड्स जो आखिरी आपको जाननी ज़रूरी है, बहुत बार पूछी जाती है ये ये है नकदी फ़सलें। नकदी फ़सलें नगद से ही आपको समझ में आ रहा होगा, नगद यानी कि पैसे की बात हो रही है। तो ऐसी फ़सलें जो स्पेशली व्यापार के लिए की जाती है, पैसे कमाने के लिए, नकदी कमाने के लिए की जाती है, होती है नकदी फ़सलें, जैसे कपास, गन्ना, जूट और तंबाकू। कैसे याद करेंगे? काप गंजू तू। अब पैसे की बात आएगी तो इंसान कांपना तो शुरू कर ही देता है। तो नकदी फ़सलों में आपको ध्यान रखना, पैसे की बात आई, कांपना शुरू कर दिया, कांप गंजू तू। तो का से कपास, ठीक है, काप से ये काप है, काप से आपका कपास है, ग से गन्ना है, गंजू, ग न, आधा तो इसी में आ रहा है, और जू से जूट है, तो और तू से आपका तंबाकू है। तो कांप गंजू तू किसके लिए? पैसे के लिए, ठीक है। नकदी से याद रखना व्यापार वाली जो फ़सलें होती हैं, और काप गंजू तू से आप कपास, गन्ना, जूट और तंबाकू याद रखेंगे। तो फ्रेंड्स आपको मेरी ट्रिक कैसी लगी प्लीज मुझे बताएँ, मेरे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और लाइक नहीं करते हैं आप लोग तो प्लीज वीडियोस को लाइक करना ना भूलें।